कारवा नाम के एक जंगल में एक शेर राजा रहता था। वो बहुत ही न्यायप्रिय राजा था और अगर कोई मुसीबत में हो तो राजा उसकी मदद भी करता था। एक बार उसका बच्चा सिम्बा का जन्मदिन आने वाला होता है। वो सोचता है कि क्यों ना अपने जंगल के सभी जानवरों को एक बड़ी सी पार्टी दूं। वो चाहता है कि जंगल में रहने वाले हर किसी जानवर का मनपसंद खाना हो उस पार्टी में। राजा खाने का इंतजाम करता है, लेकिन उसे पता चलता है कि कुछ जानवर मछली भी खाते हैं। वो देखता है और उसे पता चलता है कि पार्टी में खाने के लिए मछली की कमी थी। वो अपने प्रधान भेड़िए को बुलाता है और कहता है, प्रधान जी, कल मेरे बच्चे सिम्बा का जन्मदिन है और हमारे पास तो खाने में मछलियां ही नहीं है और मैंने सबको आश्वासन दिया है कि सबका मनपसंद खाना खिलाऊंगा। अब आप ही बताइए क्या करें।
महाराज, अब हमारे पास उतना समय नहीं है जिससे हम अपने सेवकों को भेजकर मछलियां पकड़ के लाएं। क्यों ना हम जंगल में ढिंडोरा पिटवा दें कि जो कोई भी शाम तक मछलियां लेकर आएगा उसे इनाम दिया जाएगा।
हाँ प्रधान जी, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। जल्द से जल्द आप ये काम कीजिए और मछलियों का प्रबंध कीजिए। प्रधान उस वक्त से जंगल में ढिंडोरा पिटवाने अपने सेवकों को भेज देता है। तभी उस जंगल में रहने वाला एक बंदर उसे सुन लेता है और राजा की मदद के साथ साथ इनाम पाने के लिए वो बड़ी बड़ी मछलियां जंगल की नदी से पकड़कर राजा के दरबार की तरफ निकल पड़ता है। वो जाता ही रहता है कि उसे राजा का प्रधान भेड़िया रोकता है और कहता है, अरे ओ बंदर, कहां जा रहे हो मुंह उठाकर? रुको वहीं पर।
अरे प्रधान जी, आपने जो ढिंडोरा पिटवाया था उसी सिलसिले में मछलियां पकड़कर उसे देने जा रहा हूं दरबार में।
ये सुनकर प्रधान इनाम के लालच में आता है और कहता है, सुनो बंदर, मैं तुम्हें अंदर दरबार में जाने दूंगा, लेकिन एक शर्त पर।
कैसी शर्त प्रधान जी, जरा खुल के बताइए।
तुम्हें इन मछलियों के बदले जो भी इनाम मिलेगा उसका आधा हिस्सा मुझे देना होगा। ऐसा वादा करो मुझे, तभी मैं तुम्हें अंदर जाने दूंगा। बंदर प्रधान से वादा करता है और प्रधान उसे अंदर जाने देता है। महाराज उसकी मछलियां देखकर बहुत खुश होते हैं और उसे कहते हैं, अरे बंदर, तुमने तो बहुत बड़ा काम किया है, मेरी चिंता मिटाई है, तुम्हें इनाम में सौ केले देता हूं। तभी बंदर महाराज से कहता है,
नहीं नहीं महाराज, मुझे इनाम में केले नहीं चाहिए।
तो फिर तुम्हें क्या चाहिए बंदर?
अगर इनाम में आप कुछ देना ही चाहते हैं तो मुझे सौ कोड़े दीजिए।
बंदर की बात सुनकर महाराज चकित हो जाते हैं और बंदर से पूछते हैं कि ऐसा क्यों करना चाहता है वो। बंदर कहता है,
महाराज, इन मछलियों को पकड़ने में मेरी सहायता आपके प्रधान ने भी की है, इसलिए इसका आधा इनाम प्रधान जी को मिलना चाहिए।
बंदर की यह बात सुनकर महाराज समझ जाते हैं कि बंदर को प्रधान ने आधा इनाम मांगा है और महाराज भी उसकी इस बात को मान जाते हैं। महाराज प्रधान को बुलाते हैं और कहते हैं, प्रधान जी, बंदर ने जो इनाम जीता है वो इनाम मैं चाहता हूं कि पूरा का पूरा आप ही को मिले। प्रधान बड़ा खुश होता है और महाराजा के कहे मुताबिक इनाम लेने के लिए एक जगह पर जाता है। वहां पर महाराज के सेवक प्रधान जी को पकड़कर एक खंबे से बांध देते हैं और उसे सौ कोड़े लगाते हैं। सौ कोड़े खाकर प्रधान की अकल ठिकाने आ जाती है और उसके बाद वो कभी किसी के इनाम का आधा हिस्सा नहीं मांगता।
चंपारण नाम के एक जंगल में एक बंदर और एक हिरण रहता था। बंदर और हिरण में काफी अच्छी दोस्ती थी। वे दोनों जंगल के बाकी जानवरों के साथ भी अच्छे से पेश आते थे और हमेशा साथ रहते थे। अलग अलग जगह पर रहते हुए भी वे दोनों जानवर बाकियों के साथ खेलने के लिए शाम को एक ही जगह पर मिलते थे। बंदर बहुत मेहनती था, लेकिन हिरण बहुत आलसी था, जिस वजह से बंदर हिरण को समझाता था कि उसने मेहनत करनी चाहिए, लेकिन हिरण उसकी कभी नहीं सुनता था। ऐसे ही एक दिन दोनों खेलते रहते हैं, तभी अंधेरा हो जाता है। बंदर हिरण को कहता है,
अरे हिरन भाई, शाम हो रही है, अब हमें निकलना चाहिए, जल्दी से रात के खाने का इंतजाम करना चाहिए, नहीं तो खाना अंधेरा हो जाने के बाद हमें कुछ नहीं मिलेगा और भूखे पेट सोना पड़ेगा, समझ रहे हो?
अभी तो टेंशन मत ले बंदर भाई, चलते हैं थोड़ी देर में, मुझे आराम करने दे।
लेकिन बंदर समझता है और अंधेरा होने से पहले ही कुछ फल इकट्ठे कर लेता है। और जब हिरण अपनी आंखें खोलता है तो वो देखता है कि काफी रात हो चुकी है और खाने के लिए उसके पास कुछ नहीं और साले को भूख भी लगी है। तभी बंदर उसे कहता है,
देखा हिरण, अंधेरा हो गया, इसीलिए मैं कहता था आलस मत करो और जल्दी से खाने के लिए कुछ फल इकट्ठे करो, नहीं तो रात में भूखे पेट सोना पड़ेगा।
<laughs> हाँ मुझे माफ कर दे बंदर भाई, लेकिन मैं आगे से ऐसा नहीं करूंगा। क्या तुम मुझे कुछ फल दोगे खाने के लिए?
बंदर हिरण का अच्छा दोस्त होता है तो वह हिरण को मना नहीं करता और उसको चरने के लिए कुछ फल दे देता है, <laughs> मतलब खाने के लिए। फल खाकर हिरण अपने घर चला जाता है। कुछ दिन गुजर जाते हैं, बरसात का मौसम आता है। बंदर हिरण को मिलता है और कहता है,
देखो हिरण भैया, बारिश का मौसम शुरू होने वाला है, अगर तेज बारिश शुरू हो गई तो बाहर निकलना मुश्किल होगा और खाना भी ढूंढने में तकलीफ होगी। इसीलिए हम दोनों माजी से थोड़ा थोड़ा करके फल इकट्ठे करते हैं ताकि बरसात में हमें कोई तकलीफ ना हो, समझ रहे हो?
ठीक है बंदर भाई, लेकिन इसके लिए हमें क्या करना होगा?
अरे तुम कछु ना करो गुरु, जो कहता हूँ वही करो, समझ रहे हो? जंगल में कछु फल के पेड़ हैं, हम रोज जंगल जाएंगे और एक एक करके पे-, पेड़ पे चढ़ूंगा, फलों को तोड़ के नीचे फेंकूंगा, तुम बस फलों को इकट्ठा करके टोकरी में जमा करते जाना, ठीक है?
हिरण बोलता है ठीक है। और दूसरे दिन बंदर और हिरण जंगल में फलों के पेड़ को खोजने जाते हैं। आम का पेड़ दिखता है। बंदर आम के पेड़ पर चढ़ता है, आम तोड़कर नीचे फेंकता है, लेकिन हिरण आम इकट्ठे नहीं करता, आलस, आलसी कहीं का। काफी सारे आम तोड़ने के बाद बंदर नीचे उतरता है और हिरण से कहता है,
अरे हिरण भाई, आम तो इकट्ठे कर लो।
हाँ यार, थोड़ी देर आराम करना है, तुम्हें जितने चाहिए उतने फल लेके चले जाओ, मैं तो आराम करने के बाद ही आऊंगा।
बंदर थोड़े फल अपनी टोकरी में भरता है और घर चला जाता है, लेकिन हिरण आराम करने लगता है। थोड़ी देर बाद हिरण उठता है और दो तीन फल खाकर घर चला जाता है।
फिर दूसरे दिन बंदर और हिरन दूसरे फल के पेड़ के पास जाते हैं। बंदर ऊपर चढ़कर फल तोड़ता है और नीचे फेंकता है, लेकिन तभी हिरण सोता ही रहता है। बंदर उससे कहता है,
अरे हिरन भैया, आज तो पक्का बारिश होने वाली है, चलो जल्दी से फलों को इकट्ठा कर लो, टोकरी भर लो।
हाँ हाँ, पहले तुम इसे फल को तोड़ो और नीचे आओ, तब तक मैं थोड़ा आराम कर लेता हूँ।
बंदर जितने फल चाहिए थे उतने तोड़ लेता है, नीचे उतरता है और बंदर कहता है,
अरे हिरन भाई, चलो जल्दी से फलों की टोकरी को भरो और घर चलो, बारिश आने वाली है।
अरे तुम मेरी चिंता मत करो बंदर भाई, तुम अपने हिस्से के फल लेकर चले जाओ, मैं आता हूँ तुम्हारे पीछे।
बंदर जल्दी से अपने हिस्से के फल टोकरी में भरता है और घर चला जाता है। हिरन फिर सो जाता है, लेकिन थोड़ी देर में तेज बारिश होने लगती है।
अरे बाप रे, बारिश शुरू हो गई, मुझे जल्दी घर जाना होगा। हाँ।
हिरण जल्दी से उठकर भाग जाता है। उस रात वो सो तो जाता है, लेकिन तेज बारिश कई दिनों तक चलती रहती है और हिरण के पास खाने के लिए घंटा कुछ नहीं होता। तब उसे मेहनत करने का महत्व समझ में आता है। और इधर बंदर बड़े ही आराम से फलों को खाता है और बारिश के मौसम का आनंद उठाता है। चंदरपुर के घने जंगल ताडोबा में एक शेर अपनी गुफा में रहता था। शेर को जब भी भूख लगती, वो शिकार करने के लिए जंगल में जाता था। वो शिकार करके खाता और वापस अपनी गुफा में आकर आराम करता था। शेर की जिंदगी बड़े ही मजे से कट रही थी, लेकिन एक दिन अचानक कहीं से एक चूहा वहां पर आ गया और शेर की गुफा के पास ही एक छोटे से बिल में रहने लगा। एक दिन शेर अपना शिकार खाकर वापस गुफा में आराम करने लगता है। चूहा ये देखता है और चूहे के मन में शेर की आयत के बाल कुतरकर खाने की लालसा जागती है। वो धीरे से बिल से निकलता है और शेर के पास जाता है और कोई आवाज किए बिना शेर की आयत के बाल कुतरता है और मजे से खाता है। अच्छा, ये जिसने भी किया है मेरे सामने नहीं आना चाहता। ठीक है, मैं भी देखता हूं कब तक। दूसरे दिन शेर आराम करने का नाटक करता है। चूहे को लगता है कि शेर गहरी नींद में सो गया और वो शेर की आयत के बाल कुतरने के लिए धीरे से आता है। लेकिन जैसे ही बाल कुतरने जाता है, शेर अपनी आंखें खोलता है और चूहे पर झपटता है। लेकिन इतना बलवान होने के बावजूद भी शेर उस छोटे से चूहे को नहीं पकड़ सकता। जब भी वो चूहे को पकड़ने की कोशिश करता, वो तुरंत अपने बिल में भाग जाता और शेर गुस्से से दहाड़ मारता रहता।
ऐसे भागकर कब तक बचोगे चूहे? एक ना एक दिन तुझे पकड़कर मैं रहूँगा ही। छोटे से हो, मगर मेरी नाक में दम कर दिया तूने। लेकिन शेर रोज ये बोलकर आराम करने लगता और चूहा बिल से बाहर आकर उसकी आयत के बाल कुतर देता और जैसे ही शेर की आंख खुलती, वो चूहे को पकड़ने की कोशिश करता, लेकिन चूहा बड़ी तेजी से भागकर अपने बिल में भाग जाता। रोज का यही तमाशा करते करते आखिरकार एक दिन शेर थक गया। एक दिन उसने सोचा, क्यों ना मैं कुछ ऐसा करूं जिससे चूहा भी हाथ में आ जाए और मैं थकूं ना। आखिर चूहा किससे डरता है? इस चूहे का ऐसा कौन सा शत्रु है? हम्म, मैं पता करके उसे लेकर आऊंगा। जल्दी शेर ये पता लगा लेता है कि चूहा सिर्फ बिल्ली से डरता है। उसने गूगल पे चेक कर लिया होगा। एक बिल्ली चूहे का शिकार करती है। दूसरे दिन शेर एक बिल्ली को लेकर आता है। शेर रोज बिल्ली के लिए अपने शिकार का थोड़ा हिस्सा गुफा में लेकर आता और बड़े ही अच्छे से बिल्ली को खाने के लिए देता। बदले में बिल्ली शेर को आराम करने के वक्त चूहे से उसकी रखवाली करती। दोनों की डील हो गई थी। ये देख के एक बिल्ली अब शेर की रखवाली कर रही है। बेचारा चूहा डर के मारे बिल में ही रहता और बाहर ही नहीं आता। शेर भी अब चैन से आराम करने लगा और बिल्ली भी शेर का लाया मांस खाकर तंदुरुस्त होने लगी। इधर चूहा जान जाने के डर से बाहर ही नहीं आता था और खाना ना मिलने के कारण कमजोर हो गया।
अरे मनहूस बिल्ली ना जाने कब यहाँ से जाएगी। इसकी वजह से मैं बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ, ना ही कुछ खा पा रहा हूँ। कितना कमज़ोर हो गया हूँ मैं, देखो। अगर ऐसे ही रहा तो ये बिल्ली की वजह से नहीं, भूख से मर जाऊँगा। कुछ तो करना ही पड़ेगा।
यह सोचकर चूहा बिल से बाहर आकर शेर के बाल कुतरने लगा, लेकिन तभी बिल्ली ने उसे पकड़ लिया।
हा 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 आखिर मेरे पंजे में आ ही गया तू। म्याऊं म्याऊं, अब मैं बड़े मज़े से तुझे खा लूँगी। ऊपर से शेर भी मुझे इनाम देगा। हा।
पकड़े जाने के बाद चूहे को अपनी मौत सामने दिख रही थी। तभी चूहा एक प्लान बनाता है। कहता है,
अरे शेर तुझे इनाम नहीं देगा, तुझे यहाँ से भगा देगा, देखना तू। क्या कहा? ऐसे कैसे हो सकता है? तुम्हें पकड़ने के लिए वो इतना मांस रोज मुझे खिला रहा है, तो तुम्हें मुझे मारकर क्यों नहीं दे सकता वो?
अरे तुम्हारे जैसी एक बिल्ली को शेर लेकर आया था पहले भी। उस वक्त मेरी जगह पे कोई और चूहा रहता था इस बिल में, लेकिन चूहे को पकड़ने के बाद शेर उस बिल्ली को भगा दिया। अगर यकीन नहीं आता तो आजमा के देख लो।
चूहे ने कहा आजमाने के लिए। दूसरे दिन बिल्ली शेर को बताती है कि उसने चूहे को मारकर खा लिया है, अब उसे कोई तंग नहीं करेगा। शेर ये सुनकर खुश होता है। शेर को खुश होता देख बिल्ली उससे इनाम मांगती है, लेकिन शेर बिना इनाम दिए ही बिल्ली से कहता है, अरे तुझे इतने दिन से ताजा ताजा मांस खिला रहा हूं, क्या वो कम था? अब बिन बोले चली जा यहां से, वरना तुझे भी खा जाऊंगा।
बिल्ली समझ जाती है और वहां से चली जाती है। लेकिन थोड़ी देर बाद जैसे ही शेर आराम करने लगता है, चूहा शेर के बाल को उतरकर बिल्ली में छुप जाता है और प्लान के मुताबिक बिल्ली आकर शेर को कहती है कि अभी एक नया चूहा उस बिल में आया है और वो आपके बाल को उतर कर खा रहा है। यह देखकर शेर अपना सर पकड़ लेता है और फिर बिल्ली को काम पर रख लेता है। फिर रोज मजे से चूहा आकर शेर के बाल कुतर कर खाता है और बिल्ली चूहे को पकड़ने का नाटक करती है और शेर ने लाया मांस मजे से खाती है। कैसी लगी स्टोरी?